नमस्ते दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। इन कुछ दिनों में मुझे जो आपका प्यार और सपोर्ट मिला, इसके लिए बहुत धन्यवाद। उम्मीद है मुझे ये प्यार और सपोर्ट मिलता रहेगा। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को air layering method के ज़रिए कैसे घर पे आराम से नींबू के पौधे का प्रोपगेशन यानी कलम कर सकते हैं, ये दिखाऊंगा। जैसे कि अभी का जो कोरोना का सिचुएशन है, तो हर घर में एक नींबू का पौधा होना बहुत एसेंशियल बन चुका है। तो दोस्तों, उम्मीद है इस वीडियो को आप लोग पसंद करेंगे और इस वीडियो को आप लाइक एंड शेयर भी करेंगे। और जाने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब एंड रिंग आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, air layering के लिए कुछ सामान चाहिए होगा। तो मैंने ये रूटिंग हार्मोन लिया है, एक शार्प कटर, एक मजबूत सा धागा, एक छोटा सा चम्मच और बाज़ार में जो पॉलीथीन बैग मिलता है उसको काट के मैंने ये बनाया है। थोड़ा सा कोकोपीट, गार्डन सॉयल, मेरे खुद के गार्डन का सॉयल है ये, ऑर्डिनरी गार्डन सॉयल, और ये फंगिसाइड, फंगस के अटैक से बचाने के लिए। ऐसा एक प्लास्टिक ट्रे लीजिए, इसमें आप अराउंड 70% गार्डन सॉयल लीजिए, अराउंड 70% गार्डन सॉयल। इसमें आप अराउंड 30% कोकोपीट लीजिए, 30% कोकोपीट। अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तब भी आप सिर्फ और सिर्फ गार्डन सॉइल से कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह मिक्स कर दीजिएगा। अच्छी तरह मिलाने के बाद इसमें 1/3 टीस्पून रूटिंग हार्मोन मिला दीजिए। रूटिंग हार्मोन से क्या होता है कि रूटिंग प्रोसेस बहुत ज़्यादा जल्दी से होता है और रूट्स निकलने लगता है जल्दी से। इसमें मैं थोड़ा सा फंगिसाइड मिलाऊंगा, 1/3 टीस्पून। इससे क्या होता है कि बारिश के मौसम में फंगस अटैक नहीं होता।
इसको थोड़ा सा पानी लेके अच्छी तरह मिक्स करके आटे की डो की तरह बना लेंगे। ये मिक्सचर बनाना air layering process में बहुत इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों इसको ध्यान से देखिएगा और ध्यान से करिएगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने एक डो की तरह इसको राउंड शेप में बना लिया है। तो इसको अभी आप 2 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करके इसे रख दीजिए। तो चलिए दोस्तों मेरे पौधे के पास। ये देखिए दोस्तों, मेरा नींबू का पौधा जो कि काफ़ी अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है। और देखिए दोस्तों, इसमें नींबू भी आ रहा है। Air layering में ब्रांच का सिलेक्शन, कौन सी जगह पर कौन सी ब्रांच पर Air layering करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों मैंने ये ब्रांच सिलेक्ट किया है जो कि 1 से 1.5 साल पुराना होगा, मोटाई में उंगली से थोड़ा बड़ा और जिसमें ग्रीनरी रहना चाहिए, ब्रांच ग्रीन होना चाहिए। तो दोस्तों एक शार्प कटर लेके 2 से 2.5 इंच के गैप में ऐसे 2 सर्कुलर कट जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे कट लगाना पड़ेगा, सिर्फ छाले के ऊपर। तो एक पोर्शन से ऐसे शुरू कीजिए, एक कट से ऐसे शुरू कीजिए। इसका बार्क जो है उसको ऐसे धीरे धीरे काट के छील दीजिए। धीरे धीरे से कीजिएगा, इसके बार्क को ऐसे आराम से धीरे धीरे करके काट दीजिए। ध्यान रखिए इसमें जो अंदर का जो सफ़ेद पोर्शन है, वो जो वुड पोर्शन है, उसमें कट नहीं होना चाहिए। सिर्फ छाले को ही आपको काट के निकालना पड़ेगा। और इसको धीरे धीरे करके चारों तरफ से इसका जो बार्क है, छाले है, इसको काट के निकाल दीजिए। अच्छी तरह से ध्यान से कीजिएगा और एक स्मूथ सा एक सरफेस बना दीजिए चारों तरफ से। देखिए दोस्तों, मैं इसका जो छाले है उसको निकाल रहा हूँ धीरे धीरे करके, चारों तरफ से, इस साइड से भी निकाल रहा हूँ। देखिए दोस्तों, धीरे धीरे कीजिएगा, जल्दबाजी में मत कीजिए, नहीं तो हाथ भी कट सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस छाले के नीचे, बार्क के नीचे एक ग्रीन टाइप का एक लेयर है जिसको हम कैम्बियम लेयर बोलते हैं। इसको भी आपको अच्छी तरह चारों तरफ से स्क्रैच करके छील देना पड़ेगा। देखिए मैंने इसको चारों तरफ से इस कैम्बियम लेयर को भी छील के अलग कर दिया है। तो मेरा ये ब्रांच तैयार हो गया है दोस्तों। तो अभी दोस्तों मैंने जो पहले डो बनाया था उसको इस पॉलीथीन शीट में ऐसे रख के, ऐसे इस शेप में ला के, इसको ब्रांच के बीचों बीच ऐसे ला के उसके ऊपर दूसरे पोर्शन को कवर कर दीजिए और प्लास्टिक शीट को ऐसे कस के हाथों से पकड़ के टाइट करके पकड़ लीजिए।
इसके बाद आप एक धागा लीजिए, धागे से इसके ऊपर के पार्ट को टाइट करके कस के बांध दीजिए, जैसे कि पानी अंदर ना घुस पाए। ठीक है, तो मैंने ये ऊपर ऐसे बांध दिया है। इस तरीके से इस शीट के ऊपर चारों तरफ से कस के आपको इस धागे से बांधना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसको चारों तरफ से धागे से टाइट करके बांध दिया है। इसको कस के बांधना मत भूलिएगा। आप और एक काम कर सकते हैं, जो बाज़ार में ग्राफ्टिंग टेप मिलता है उससे फिर एक बार इसको टाइट करके बांध दीजिए। जैसे कि मैं ये कर रहा हूँ, मैंने ग्राफ्टिंग टेप लिया है और उससे इसके ऊपर टाइट करके बांध दिया है। इससे ये और भी वाटर टाइट हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसको टाइट करके कस के बांध दिया है। और अगर आपके पास ग्राफ्टिंग टेप नहीं है तो आप बाज़ार से जो पॉलीथीन बैग मिलता है उसको काट के भी ऐसा बना सकते हैं। तो दोस्तों, मेरा ये air layering कंप्लीट हो चुका है। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आप लोगों को ये पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। 100 लाइक्स की उम्मीद रखता हूँ दोस्तों। Help me to grow.